हेलो बच्चों, तो आज हम करने जा रहे हैं वर्ण विचार। इसके पहली वाली जो वीडियो थी उसमें हमने भाषा लिपि और व्याकरण पर चर्चा की थी। आज की इस वीडियो में हम वर्ण विचार पर चर्चा करेंगे। तो चलिए बढ़ते हम आज की इस अपनी वीडियो की ओर। बोलते समय हम जिन ध्वनियों का उच्चारण करते हैं उन उन वही ध्वनियाँ जो है वो वर्ण या अक्षर कहलाती हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है और वर्ण उस ध्वनि को कहते हैं जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते, क्योंकि ये भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, वो है वर्ण। वो हम आगे भी अच्छे से समझेंगे। लिखित भाषा में जिन वर्णों को प्रयुक्त करते हैं हम, ठीक है, प्रत्येक भाषा में अलग-अलग जो वर्ण होते हैं और हिंदी भाषा में इन वर्गों की जो कुल संख्या है वो कितनी है, चौवालीस है, फोर्टी फोर है। हम लिखित भाषा जब हम कुछ लिखते हैं तो हम जो आ, वर्ण प्रयुक्त करते हैं, जिन वर्णों का प्रयोग करके हम कुछ लिख रहे हैं वो हर एक भाषा में अलग-अलग है। प्रत्येक भाषा में वर्णों की जो आ, जो हम वर्ण, वर्ण जिन वर्णों से हम लिखते हैं वो अलग-अलग हैं, ठीक है। तो इनकी संख्या टोटल कितनी है, चौवालीस है। आगे हम देख लेते हैं वर्णमाला, वर्गों की माला यानी कि वर्णमाला। इसमें हिंदी भाषा में की जो वर्णमाला है उसमें ग्यारह स्वर है और इसमें तैंतीस व्यंजन है। ग्यारह स्वर है और तैंतीस इसमें व्यंजन है। और वर्णों के जो भेद हैं, ये हमने देखा कि वर्णमाला में क्या-क्या चीज़ें हैं। स्वर है हमारे पास, व्यंजन है, तो वर्ण के भेद कितने हैं, दो हैं, जिसमें एक साइड पे स्वर आ जाते हैं, दूसरी साइड पे व्यंजन आ जाते हैं। स्वरों की संख्या कितनी है, बारह है। व्यंजनों की संख्या कितनी है, तैंतीस है, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं स्वर के उच्चारण में, और जैसे हमने देखा अभी कि स्वर की संख्या ग्यारह है, व्यंजन की संख्या तेरह है। यहाँ पे हम स्वर को देखेंगे, जो स्वर वर्ण है, जिस वर्ण के उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता ना लेनी पड़े उसे स्वर वर्ण कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं आ, अ, आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, है ना। तो ये जो है वो मात्राएं हैं। तो ये ग्यारह क्या चीज़ें हैं, ये ग्यारह जो है वो स्वर वर्ण है, ठीक है। इनको आपको अच्छे से याद कर लेना है। इसके बाद है हमारे पास, आ, हमने देखा इसके पहले कि हमारे पास जो स्वर्ण वर्ण है वो कितने हैं, वो ग्यारह हैं। इसी के बाद हमने देखना है कि हमारे पास जो स्वर के आगे तीन भेद हैं। पहला है ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ स्वर, तीसरा है प्लुत स्वर, ठीक है। तो हमने स्वर देखा, स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। आगे हम स्वरों के भेद देख रहे हैं। इसके पहले हमने जो स्वर है वो किसका भेद है? वो है वर्णमाला का। हमने देखा था ना यहाँ पे वर्णों का वर्णमाला है, ठीक है। वर्णों के भेद, वर्ण के कितने भेद हैं? दो भेद है। पहला है स्वर और दूसरा है व्यंजन। आगे हम देख रहे हैं स्वर के भेद देख रहे हैं। स्वर के तीन भेद हैं। आगे इसके बाद हम व्यंजन को भी शुरू करेंगे। तो स्वर के तीन भेद हैं, कौन कौन से हैं? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। पहले हम देख लेते हैं ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर इनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है। जैसे कि ये चार यहाँ पे हैं, आ, ई, उ और ऋषि। ये चार ह्रस्व स्वर हैं। इन, इनके जब इनका उच्चारण हम करते हैं आ, हमें बिल्कुल थोड़ा सा समा, समय लगा है ना। तो वहीं पे जब हम दीर्घ स्वरों का उच्चारण करेंगे तो जितना ह्रस्व स्वर में समय लगता है उससे दुगना लगेगा। यहाँ पे आप देख भी रहे होंगे कि इनके उच्चारण में जो है वो ह्रस्व स्वरों के उच्चारण से दुगना समय लगता है। ये सात जो हैं वो दीर्घ स्वर हैं, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ए, है ना। तो ये जो है ये सात कौन कौन से हैं? बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, छोटी ए, बड़ी ए, छोटा ओ और बड़ा ओ। ये क्या चीजें हैं? ये है सात दीर्घ स्वर। इसके बाद है प्लुत स्वर। इनके उच्चारण में ह्रस्व और दीर्घ स्वरों के उच्चारण से तिगुना समय लगता है, ठीक है। तो उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें प्लुत स्वर कहा जाता है। इसके बाद है अनुसंवार, जिसमें क्या है, हम जो जो भी वर्ण भी स्वरों के बाद आता है, मीन्स जो ये अनुसंवार है, ये क्या चीज़ है कि अ के ऊपर बिंदी है ना, कि हम कई आ, हमारे आ, हिंदी में ऐसे शब्द होते हैं जिनमें हम बिंदी का प्रयोग करते हैं। तो ये जो है वो वर्ण भी स्वरों के बाद ही आते हैं। इसका उच्चारण नाक से किया जाता है, है ना। तो इसका उच्चारण जिन वर्ण के बाद होता है उसी वर्ण के सिर के ऊपर जो है वो बिंदी के रूप में इसे लगाया जाता है। जैसे रंग, जंगल, संग, तिरंगा। तो ये यहाँ पे इसके उदाहरण आपको बताए गए हैं। तिरंगा, रंग, जंगल, संग, ये क्या है? अनुसंवार है। जिस जैसे जो है इनका उच्चारण नाक से किया जाता है, इसका उच्चारण जिस वर्ण के बाद किया जाता है, जिस भी वर्ण के बाद हम इसका उच्चारण करेंगे उसी के शब्द, उसी शब्द के ऊपर, मीन मीन्स उसी वर्ण के सिर के ऊपर जो है वो बिंदी के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके आगे हम देख लेते हैं अनुनासिक। इसका उच्चारण नाक से और गले दोनों से ही होता है। जैसे चांद, आंगन आदि जो है, इसमें क्या होता है, चंद्र बिंदु के बीच में बिंदी लगी हुई होती है। इसके बाद आगे है अयोगवाह। हिंदी व्याकरण में अनुस्वार एवं विसर्ग को अयोगवाह के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे व्यंज हमने देखा, क्या चीज़ देखी हमने, पहले हमने देखा था वर्ण के भेद। वर्ण के भेद में दो चीज़ें थी। पहली थी हमने वर्ण देखे, वर्ण में हमने जो पहली चीज़ थी वो देखा कि जो आ, स्वर वर्ण है, दूसरे है हमारे पास व्यंजन, ठीक है। इसके बाद हमने आगे जाकर क्या चीज़ देखी, हमने स्वर की, तो हमारे पास कितने स्वर हैं, ग्यारह स्वर हैं, है ना। तो हमने ये ग्यारह स्वर देखे। उसके बाद हमने क्या किया कि स्वरों के बारे में ही जाना, जिसमें हमने देखा कि स्वर के तीन भेद होते हैं। पहला है ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ स्वर, तीसरा है प्लुत स्वर, ठीक है। इनको देखने के बाद हमने ये इनको अच्छे से समझ लिया कि ये क्या होते हैं। अब हम व्यंजन पे आएंगे। व्यंजन में वर्णों, व्यंजन वर्णों के तीन भेद होते हैं। पहला, इसमें सबसे पहले हम व्यंजन को समझते हैं। जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उन्हें व्यंजन कहा जाता है। कैसे? जैसे हमारे पास ये क्या चीज़ें हैं, ये है हमारे पास, ये क्या है, ये है व्यंजन, ठीक है, ये है व्यंजन। आगे हम देखेंगे कि जो व्यंजन है, व्यंजन को भी आगे तीन के भी आगे तीन भेद हैं। पहला है स्पर्श व्यंजन, दूसरा है अंतस्थ व्यंजन, तीसरा है ऊष्म व्यंजन। जो स्पर्श व्यंजन है, इस इनकी संख्या कितनी है, पच्चीस। चार है हमारे पास अंतस्थ और ऊष्म है हमारे पास चार। हमारे पास टोटल कितने व्यंजन थे, हमारे पास थे तैतीस व्यंजन थे जो हमारे पास टोटल थे। टोटल हमारे पास तैतीस व्यंजन थे, ठीक है। पच्चीस है उनमें से स्पर्श, चार है अंतस्थ, चार है ऊष्म। तो आगे हम देखते हैं ये इनको कैसे हमें समझना है। स्पर्श यानी छूना। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय फेफड़ों से निकलने वाली जो वायु है वो कंठ, तालु, माधुर्य, दांत या होठों का स्पर्श करती है, उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से लेकर म तक पच्चीस स्पर्श व्यंजन है। क वर्ग का उच्चारण स्थल कंठ है तो, तो वर्ग का उच्चारण स्थल दांत है। त जो है वर्ग का जो उच्चारण है वो स्थल दांत है।
इसमें क्या चीज़ कही गई है कि जब भी स्पर्श व्यंजन हम उन्हें कहते हैं जिसमें हमारे जो फेफड़ों से निकलने वाली वायु है वो हमारे कंठ को, हमारे तालू को, हमारे दांतों को, हमारे होठों को स्पर्श करती हैं, जो वायु हमारे फेफड़ों से निकलती है। आप क बोल के देखो, आप ख बोल के देखो तो आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। आगे है अंतसत व्यंजन। ये क्या है? ये मध्य या बीच। अंतसत का मतलब क्या है? अंत का मतलब मध्य, और जो है यहाँ पे मीन्स बीच का, और सत का मतलब स्थित। इन व्यंजनों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य का सा होता है। उच्चारण के समय जीह्वा और मुख के किसी भाग को स्पर्श नहीं करती। जैसे य, य, य जब आप बोलोगे तो आप देखेंगे कि जो हमारी जो जीव जीवा है ये हमारे मुख का स्पर्श नहीं करती। य, र, ल, तो हमारा जो जो हमारे होठ है वो खुले रहते हैं जब हम इनका उच्चारण करते हैं। य, र, ल, व। तो आप देखेंगे जब इनको आप बोल के देखेंगे तो हमारी जो जीवा है वो मुख के किसी भी भाग को स्पर्श नहीं करती, हमारे जो होठ है वो खुले रहते हैं, ठीक है। इसके बाद है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन का मतलब क्या है? गर्म। इन व्यंजनों के उच्चारण के समय वायु मुख से रगड़ खाकर ऊष्मा पैदा करती है, यानी उच्चारण के समय मुख से गर्म हवा निकलती है। ये चार श, स, ह। तो आप जब आप इनका उच्चारण करके देखेंगे ना तो आपको समझ आएगा। जैसे जैसे आपको बताया गया है स्पर्श व्यंजन, फिर अंतसत व्यंजन, फिर आपको बताया गया है ऊष्म व्यंजन, तो आप इनका उच्चारण करके देखें। जब आप इनका उच्चारण करके देखेंगे, आप इनको बोल करके देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि हमारी जीह्वा किस आ, आ, का क्या आ, जो है वो पोजीशन रहता है। जब हम जैसे अंत जो है हमने देखा था अंतसत में कि हमारे जीवा हमारे मुख के किसी भी भाग को स्पर्श नहीं करती, और हमने स्पर्श व्यंजन में देखा था कि हमारे जो फेफड़ों से निकलने वाली हवा है ना, वायु है, ये कंठ तालु को स्पर्श करती है, है ना। तो जब आप ये बोल के देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगी। तो ये हमने देखा ऊष्म व्यंजन जिसमें जब हम इसका उच्चारण करते हैं तो क्या होता है कि हमारे मुख में से गर्म हवा निकलती है। तो आप ह जब आप बोलते हैं स, तो आप खुद भी ये चीज़ें फील करोगे। इसके बाद है स्वरों की मात्राएं।
प्रत्येक स्वरों के लिए निर्धारित चिन्ह मात्राएं कहलाती हैं। अस्वर के अतिरिक्त सभी स्वरों की मात्रा चिन्ह होते हैं। स्वरों के चिन्ह मात्रा के रूप में व्यंजन वर्ण से जुड़ते हैं। कि जिन स्वरों की मात्राएं, जैसे कि हमने पहले मात्राएं देखी थी, है ना, बड़ी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, फिर हमने छोटे ऊ की, बड़े ऊ की मात्रा देखी थी। तो इसमें क्या चीज़ है कि अस्वर के अतिरिक्त जो सभी स्वर हैं वो मात्रा चिन्ह होते हैं। स्वरों के चिन्ह मात्रा के रूप में व्यंजन से जुड़ते हैं। अभी मैं आपको ये चीज़ समझाती हूँ, मैंने आपको पहले बताया भी था कि हम इसको अच्छे से समझेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पे देखो कि सबसे पहले जो वहाँ पे क्या चीज़ आपको बताई गई कि अ के सिवाय बाकी सभी, मीन्स हमारे पास टोटल कितने स्वर हैं, ग्यारह स्वर हैं। ग्यारह स्वरों में से एक स्वर ऐसा है जिसके साथ जो मात्रा के रूप में प्रयोग नहीं होता। जैसे अ, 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 इसका हम मात्रा के रूप में प्रयोग करते हैं। जैसे कि हमने आ, कोई भी थाम लिखना होया, जहाँ हमने दांत लिखना हुआ, तो हम द के साथ बड़े आ के साथ जो मात्रा है, अ की मात्रा है, उसका प्रयोग करते हैं, ऊपर चंद्र बिंदु का प्रयोग करते हैं, तो हमारे पास दांत बनता है, है ना। जैसे हम करें कि बात को लिखना हो तो हमें आ की मात्रा लगानी पड़ती है ब के साथ। तो यहाँ पे ये जो स्वर है, ये वाले जो स्वर हैं आगे वाले, ये ये मात्रा के रूप में भी प्रयोग होते हैं, ठीक है। आ, ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, छोट बड़ा ऊ, है ना। तो ये मात्राओं के रूप में ऋषि की मात्रा है, जैसे ए, बड़ी ए की मात्रा, ओ, बड़े ओ की मात्रा, तो इनका प्रयोग हम मात्राओं के रूप में भी करते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे हमने आपको समझाई है, जिसमें क्या चीज़ कही गई है कि अ स्वर के अतिरिक्त जो बाकी सभी स्वर हैं, अ स्वर के अतिरिक्त बाकी जो सभी स्वर हैं वो मात्रा चिन्ह होते हैं। स्वरों के चिन्ह मात्रा के रूप में व्यंजन के व्यंजन वर्णों से जुड़ते हैं। तो हम इनका प्रयोग किन से करते हैं, व्यंजनों के साथ। जैसे यहाँ पे मेरे पास क्या व्यंजन है, ब, ठीक है। ब व्यंजन के साथ मैंने अ स्वर का प्रयोग किया, त व्यंजन को लगाया और हमारे पास बन गया बात। वहीं पे दूसरा हम यहाँ पे अगर देखें तो मेरे पास द है, ठीक है। द व्यंजन के साथ मैंने अ स्वर का प्रयोग किया, ठीक है, उसके साथ हमने त लगाया तो हमारे पास बन गया दांत। तो हमने एक व्यंजन के साथ स्वर का प्रयोग करके एक शब्द का जो है एक शब्द लिखा, ठीक है। तो ये चीज़ होती है जो हमने यहाँ पे आपको समझाई है, जिसमें है कि अ जो ये वाला जो अ है इसका प्रयोग इसका प्रयोग मात्रा चिन्ह के रूप में नहीं होता।
इसके बाद है विसर्ग और आगत ध्वनि। जो विसर्ग है इस ध्वनि को चिन्ह चिन्ह है, इसका उच्चारण ह की भांति होता है। विसर्ग का प्रयोग तत्सम शब्दों में किया जाता है, संस्कृत से आया है, ठीक है, तत्सम शब्द जैसे कि अंतः, प्रातः। जैसे हमने विसर्ग का प्रयोग, विसर्ग किसे कहते हैं, तो विसर्ग हम इसे कहते हैं जो इस तरह से दो डॉट लगे हुए हैं ना, इसके पीछे अ और त के पीछे हम इसका उच्चारण क्या करते हैं, अंतः। तो ये ह का हम उच्चारण करते हैं प्रातः, ठीक है। तो इस तरह से ध्वनि, आगत ध्वनि अ यानी अर्धचंद्र। अंग्रेजी भाषा में हम जिन शब्दों को लिखते समय क्या करते हैं कि इनका प्रयोग करते हैं, आगत ध्वनियों का हम प्रयोग करते हैं जब हम अंग्रेजी भाषा के शब्दों को लिखते हैं। जैसे कि हमने लिखा डॉक्टर, ठीक है, इसके ऊपर हमने क्या किया, जो हमने इस तरह से जो चंद्र बिंदु सॉरी अर्ध चांद बनाया है ना, वो क्या है, आगत ध्वनि है, ठीक है। तो ये कॉफ़ी, टॉफ़ी, बॉल, तो ये हमने अंग्रेजी भाषा के शब्द लिखे हुए हैं। इसके बाद जो है संयुक्त वर्ण, वर्गों का मेल वर्ण संयोग कहलाता है। वर्ग क्या थे, हमने पहले ही देखा कि वर्गों का ही क्या देखा था हमने व्यंजन में, वर्णमाला में। तो वर्गों का ही जो हम आ, का ही जोड़, वर्गों की माला को ही हम क्या कहते हैं, वर्णमाला। तो इसमें क्या चीज़ कही गई है, इसमें आपको संयुक्त जो है वर्ण है उसमें ये चीज़ समझाई गई है कि वर्गों का मेल वर्ण संयोग कहलाता है। इन वर्षों के इन वर्णों के अलावा हिंदी भाषा में कुछ संयुक्त वर्गों का भी प्रयोग किया जाता है, जैसे हम क्ष, य, यज्ञ में हम यूज़ करते हैं, है ना। तो इनका हम जैसे यहाँ पे लिखा क्या गया है, क और श, क्ष। जैसे यहाँ पे हमने ये एक व्यंजन लिखा, ठीक है, लेकिन हम इसको लिख कैसे रहे हैं, मीन्स कि हम जैसे क्षमा, तो इसमें किसका आवाज़ आ रही है, तो ये चीज़ आपको देखनी है। त्रिशूल, त्रिभुज, है ना, श्रमिक, विश्राम, संज्ञा, विज्ञान। तो हमारे पास हम किस शब्द व्यंजन का किस तरह से उच्चारण करते हैं, ये चीज़ हमें यहाँ पे बताई गई है। संयुक्त वर्ण मतलब दो वर्णों का जोड़ किया गया है यहाँ पे, क और श का जोड़ करके क्ष बना हुआ है, ठीक है। त और र का त्र, त्रिशूल, श और र का जो है वह श्रमिक, य और अ का संज्ञा, है ना। तो इस तरह से कि मीन्स क और श का हमने प्रयोग किया, क्ष बना बना, है ना। तो जब हम इसका इसके साथ इसका किसी और व्यंजन के साथ जोड़कर उच्चारण करेंगे तो भिक्षा, क्षमा। तो ये इसका उच्चारण जब आप करके देखोगे ना तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि मैं आपको क्या चीज़ समझाना चाह रही हूँ। तो यही थी आज की वीडियो। वीडियो में उम्मीद है कि आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर कुछ नहीं समझ आया तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बच्चों कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और इसी के साथ साथ आपको इस चैनल पे और भी काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप चैनल पे जाकर ज़रूर चेकआउट करना। तो मिलते हैं हम अपनी ऐसी ही किसी अगली वीडियो के साथ।